प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल से प्रस्तुत है निवाड़ी जिले की चिट्ठी। आलेख विवेक दांगी, वाचन स्वर धारणा सचदेव। निवाड़ी जिले में तीन दिनों से झमाझम बारिश हो रही है। पिछला हफ्ता गर्मी में बीता था, लेकिन अब लोगों को राहत मिल रही है। तेज बारिश के कारण किसान फसल की बोवनी नहीं कर पा रहे हैं। इससे किसानों के चेहरों पर चिंता की लकीर खिंच गई है। निवाड़ी जिले में एक जिला एक उत्पाद के तहत मूंगफली का सबसे अधिक उत्पादन होता है, लेकिन इस बार बारिश के चलते इसकी बोवनी भी नहीं हो पा रही है। सीएम हेल्पलाइन की तर्ज पर जिला कलेक्टर अरुण कुमार विश्वकर्मा ने जिला समाधान कार्यक्रम की शुरुआत की है। इसके तहत 10 हितग्राहियों को कलेक्टर सभागार में बुलाकर विभाग के अधिकारियों के समक्ष शिकायतों का निराकरण करवाया गया। इस दौरान कलेक्टर ने महिला बाल विकास सुपरवाइजर को कारण बताओ नोटिस जारी किया। वहीं नगर परिषद पृथ्वीपुर के अधिकारी का वेतन काटने के निर्देश दिए। लोक सेवा प्रबंधन विभाग के जिला प्रबंधक नितेश जैन ने बताया कि अब प्रत्येक सप्ताह टीएल में समाधान हेतु प्रश्न चयनित किए जाएंगे और 50 दिवस के अधिक लंबित शिकायतों की सीधी सुनवाई करते हुए कार्रवाई की जाएगी, जिससे मुख्यमंत्री हेल्पलाइन में अधिक से अधिक संतुष्टिपूर्ण निराकरण किए जा सकें। पिछले दिनों निवाड़ी जनपद पंचायत सभागार में प्रधानमंत्री NARENDRAMODI के भोपाल में हुए कार्यक्रम मेरा बूथ सबसे मजबूत को लाइव दिखाया गया। संभागायुक्त डॉक्टर वीरेंद्र सिंह रावत ने निवाड़ी जिला पहुंचकर निर्वाचन आयोग के निर्देशानुसार मतदान केंद्रों का भौतिक निरीक्षण किया और संबंधित अधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए। 21 जून 2023 अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर पर्यटन नगरी ओरछा में बेतवा नदी के कंचना घाट पर जिला स्तरीय सामूहिक योग कार्यक्रम का आयोजन किया गया। वहीं कलेक्ट्रेट कार्यालय में आने वाले दस वर्षों की योजना बनाई गई। इस अवसर पर निवाड़ी विधायक अनिल जैन, कलेक्टर अरुण कुमार विश्वकर्मा, अखिलेश अयाची, सांसद प्रतिनिधि राजेश पटेरिया आदि उपस्थित रहे। बैठक में जिले भर के जनप्रतिनिधियों से सुझाव मांगे गए हैं, जिसकी कार्य योजना बनाकर शासन स्तर पर भेजी जाएगी। विधायक श्री जैन ने सभी के सुझाव का स्वागत करते हुए कहा कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह की सोच है कि निवाड़ी खूबसूरत और विकसित होकर प्रदेश का मॉडल जिला बने, जिसके लिए आने वाले दस वर्षों की कार्य योजना शासन स्तर पर बनवाई जा रही है। इसमें जिले को विकसित करने के लिए निवाड़ी जिले में मेडिकल कॉलेज, नेशनल हाईवे पर ट्रॉमा सेंटर, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों में बदला जाए और स्वास्थ्य केंद्रों पर स्टाफ की व्यवस्था की जाए। प्रमुख तालाबों का सौंदर्यीकरण, औद्योगिक यूनिट के लिए अलॉट की गई जमीनों पर यूनिट लगाई जाए, सीएम राइज और पीएम राइज स्कूलों की संख्या बढ़ाई जाए, स्कूलों और आंगनबाड़ियों की स्थिति में सुधार किया जाए, नगर में रिंग रोड, सीवर लाइन डाली जाए, हाईटेक बस स्टैंड बनाए जाएं, सरसौरा बहुउद्देशीय योजना और भीतरी योजना को विकसित किया जाए।
मुख्यमंत्री के नेतृत्व में समूचे प्रदेश में बुनियादी सुविधाओं को मुहैया कराने के लिए युद्ध स्तर पर प्रयास किए जा रहे हैं। इसी क्रम में मध्य प्रदेश के नाम जनसेवा की एक और उपलब्धि जुड़ गई है। मध्य प्रदेश का निवाड़ी जिला प्रदेश का दूसरा हर घर जल जिला बन गया है। जिले के सभी दो सौ तिरपन ग्राम के शत प्रतिशत पचपन हजार छह सौ पैंतालीस घर में नल से जल पहुंचाया जा चुका है। इस उपलब्धि पर मुख्यमंत्री श्री चौहान ने ट्वीट के माध्यम से बधाई देते हुए कहा कि प्रधानमंत्री NARENDRAMODI की प्रेरणा से बुरहानपुर के बाद अब निवाड़ी जिले को भी शत प्रतिशत हर घर नल से शुद्ध पेयजल पहुंचाने के संकल्प की सिद्धि हुई है। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने इस गौरवपूर्ण उपलब्धि पर जिले के सभी नागरिकों और लोक सेवकों को बधाई दी है। उल्लेखनीय है कि मध्य प्रदेश के बुरहानपुर जिले को प्रदेश के साथ देश के पहले हर घर जल जिला होने का गौरव प्राप्त है। प्रदेश में अब तक 50 प्रतिशत से अधिक अर्थात साठ लाख सात हजार से अधिक घरों में नल से जल पहुंचाया जा चुका है। साथ ही जल की गुणवत्ता की मॉनिटरिंग भी की जा रही है। निवाड़ी जिले में तीन समूह नल जल योजनाओं से सभी ग्रामीण घरों में नल से जल की व्यवस्था की गई है। निवाड़ी समूह नल जल योजना से 30 ग्राम, निवाड़ी पृथ्वीपुर एक समूह नल जल योजना से एक ग्राम और निवाड़ी पृथ्वीपुर दो समूह नल जल योजना से 80 ग्राम के शत प्रतिशत घरों में नल से जल सुविधा प्रदाय की गई है। निवाड़ी जिले की चिट्ठी समाप्त हुई।